वंदे मातरम। भारत हजारों वर्षों से उन जगहों में से एक है जिसे चीते का घर माना जाता था, यानी Homeland. उस परिवार का हिस्सा होने की वजह से जिसमें शेर, बाघ और तेंदुआ आते हैं, यह शक्ति का प्रतीक तो है ही, लेकिन उन सबसे यह अलग भी है। यह दुनिया का सबसे तेज दौड़ने वाला जीव है जो 120 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से दौड़ सकता है और अपने शिकार को पकड़ने के लिए 20 फुट से भी ज्यादा लंबी छलांग लगा सकता है। इसके अलावा इसका सुंदर सुडौल शरीर अपने आप में स्फूर्ति का प्रतीक भी है। चमकीले पीले रंग के शरीर के ऊपर काले सुंदर स्पॉट्स, उसके अलावा गोल चेहरा और काले रंग से आंखों से लेकर मुंह तक की रेखा खींची हुई, ऐसे लगता है मानो किसी चित्रकार ने ब्रश लेकर वह रेखा बनाई हो। इन्हीं कारणों से शायद संस्कृत में इसे चित्रकह भी कहा गया, यानी सुंदर चित्र वाला, और वहीं से इसका नाम चीता भी पड़ा। साथ ही चीता बहुत ही शांत जीव है, वे दहाड़ते भी नहीं और ना ही किसी पर बेवजह प्रहार करते हैं। यही कारण है कि हमारे देश में कुछ ऐसे शासकों ने, जिन्होंने स्वयं का शक्ति प्रदर्शन करने के लिए चीते का गेम एनिमल की तरह इस्तेमाल किया, यानी उसकी शक्ति, स्फूर्ति, शान और सुंदरता को सिंबल बनाकर अपने पार डिस्प्ले के लिए उनका या तो शिकार किया या उन्हें बंदी बनाकर पेट बनाया और ट्रॉफीज की तरह डिस्प्ले किया। यही कारण है कि उन्नीस सौ सैंतालीस तक आते आते हमारे देश से चीते लुप्त हो गए और उन्नीस सौ बावन में यह डिक्लेयर कर दिया गया कि इंडिया से चीता एक्सटिंक्ट हो चुका है। और अब हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी भी, जिनके मन के करीब का विषय है नेचर और एनवायरनमेंट का संरक्षण, उन्होंने भी इस विषय पर बहुत गहराई से चिंतन किया। उन्हीं के अपने शब्दों में, मानवता के सामने ऐसे अवसर बहुत कम आते हैं जब समय का चक्र हमें अतीत को सुधार कर नए भविष्य के निर्माण का मौका देता है। उन्हीं के कुशल नेतृत्व में cheetah Action Plan बनाया गया, जिसके अंतर्गत कई सर्वेज और आइडियाज का एक्सचेंज हुआ और रिजल्ट निकला project cheetah.
Project cheetah के अंतर्गत अब तक का दुनिया का सबसे बड़ा और पहला दो कॉन्टिनेंट्स के बीच में बड़े वाइल्ड कार्निवोर्स का ट्रांसलोकेशन हुआ, यानी नमीबिया से 20 चीते हिंदुस्तान में ट्रांसलोकेट किए गए। पहली बार में सितंबर 2022 में आठ चीते ट्रांसलोकेट किए और उसके बाद फरवरी 2023 में 12 और। Project cheetah के अंतर्गत मध्य प्रदेश के kuno national park में cheetah तो ट्रांसलोकेट होंगे ही, साथ ही biodiversity भी बढ़ेगी, ग्रासलैंड इकोसिस्टम भी रेस्टोर होगा और इको टूरिज्म को भी बढ़ावा मिलेगा। ये सब बातें आज के दिन करनी तर्कसंगत इसलिए भी हैं क्योंकि मई के महीने के तीसरे शुक्रवार को endangered species day मनाया जाता है, जो इस वर्ष 19 मई को होगा। Endangered species का मतलब वो स्पीशीज जो संख्या में बहुत कम है और लुप्त या एक्सटिंक्ट होने की कगार तक पहुंच चुकी है। उसी को बचाने के लिए, उन्हीं के संरक्षण के लिए हमारे देश में Asiatic lion, tigers, elephants, one horned rhino और बहुत से पक्षियों के संरक्षण के ऊपर बहुत कार्य किए जा रहे हैं, जिनकी वजह से आज इनकी संख्या कुछ बढ़ने लगी है। अब हमारा भी यह कर्तव्य है कि हम भी इन चीज़ों को सोचें और ये समझें कि इकोनॉमी और इकोलॉजी दोनों ही चीज़ें देश की तरक्की के लिए हाथ में हाथ डाल के चलेगी। और मोदी जी के अपने शब्दों में हमें लाइफ को अपनाना चाहिए, यानी लाइफस्टाइल फॉर द एनवायरनमेंट. मतलब हमें एक होलिस्टिक अप्रोच लेकर चलनी चाहिए, जिसमें ये सोच होनी ज़रूरी है कि endangered species और एनवायरनमेंट की प्रोटेक्शन का काम केवल सरकारों या एनजीओज का नहीं है, हम स्वयं भी इसकी कोई ना कोई जिम्मेवारी ज़रूर लें। और अंत में दो शब्द मैं ज़रूर कहना चाहूँगी कि ख्वाहिशों से नहीं गिरते हैं फूल झोली में, ख्वाहिशों से नहीं गिरते हैं फूल झोली में, कर्म की शाख को हिलाना पड़ता है। कुछ नहीं होता कोसने से अंधेरे को, अपने हिस्से का दिया खुद ही जलाना पड़ता है। तो आइए हम भी अपने हिस्से का दिया जलाएं और एनवायरनमेंट की प्रोटेक्शन में अपना कंट्रीब्यूशन दें। जय हिंद, जय भारत।